सील नंबर पांच सुरा, मेरे, मज़, पमादे ठाना, वेरमनी, सिख्खा, पदंग, समाद्यामी शराब चीज ही ऐसी है ना छोड़ी जाए नशा शराब में होता तो नाचती बोदल आखों से पी या मैं खाने से पी और शराब की लद आपने सराब के या नसीले पदारतों के दुनिया में बड़े-बड़े कादना में बड़े-बड़े कविता, बड़े-बड़े मुशायरे बड़े-बड़े शायर, बड़े-बड़े अशार बड़े-बड़े शेर, बड़े-बड़े लोक्तियां, कहानिया और बहुत सारे नाटक मंच आपने देखे होंगे कभी आपने अगर ध्यान दिया हो तो शराप को बहुत ज़्यादा महीमा मंडित करकर पूरी दुनिया में दिखाया जाता है जो भगवान बुद्ध ने पांच सील दिये पांचों सील जरूरी होते हैं उन में से कोई भी सील छोड़ा नहीं जा सकता चार सील पहले बताए जा चूके हैं ये पांच मां सील है मेरे जो और वे जो एक ठोस तरह के पधार्ट को बोलते हैं जो नसीले पधार्ट होते हैं उनको मेरे जो मज्ज का मतलब होता है जो आपने देखा होगा मद निशेद संस्काइद भासा में मज्ज को मद बोलते हैं यानि कि जो मद में आपको ले आए मद मस्त कर दे ऐसी चीजें, ऐसे पधार्ट, ऐसी बात है मगर इसमें जो इससे भी ज़्यादा इंपोर्टेंट है, वो है पमादिट ठाना पमादिट ठाना जो शब्द है इसका मतलब है जो पमाद की स्थान है, यानि जहां आप पमाद में पढ़ जाते हैं जहां पमाद आपको ले के जाता है जहां आप पिरमाद में पढ़ जाते हैं जहां आप का मन राग और बेस में पढ़ जाता है ऐसे स्थान वेरमणी का मतलब है विरत रहना है सिख्था पदं का मतलब है सिख्षा के पद यानि एजूकेशन के जो स्टेप्स हैं और समादियामी का मतलब है सम माने बरावाद पूरी तरह से आदियामी का मतलब है लेता हूँ गरन करता हूँ यानि कि जो नसीली दर्व्य पदार्त हैं जिसको सुरा बोलते हैं या ठोस पदार्त हैं जिसे मेरिय बोलते हैं या मद्ध जो चीज़ है जो मस्त कर देती है ऐसे पदार्त है या जो ऐसे स्थान है जहां इन सब चीजों में प्रमत हो जाता है आदमी, जहां दुनिया में कहीं भी प्रमाद में जा सकता है उनसे अलग रहने की, उनसे विरत रहने की मैं पिटिग्या करने की सिख्छा गिरन करता हूं इसा नहीं हो सकता कि कोई व्यक्ति अगर बुद्ध के सीलों का पलंग करे और वो यह कहे कि मैं चार सील का पलंग करता हूँ पांच में का नहीं करता हूँ ये पांचों ही जो सील हैं वारित सील कहे जाते हैं वारित का मतलब है कि इसमें नहीं करने का है यानि कि चोली नहीं करना है वैवचार नहीं करना है हत्यार नहीं करनी है जूट नहीं बोलना है और नशीले पदार्थ नहीं करना है पांचों में नहीं सब्धाता है इसको वार इसे को वरती रहना बोलते हैं इसे को वरती रहना बोलते हैं 24 गंढ़े 325 दिन आपको इसे वरत रहना है वरती रहना इसनि वरत प्ला जाता है यह सील क्यों पढ़ा और क्यों इसकी जरूरत पड़ी भगवान बुद्ध ने जो यह सील बताए है सील का मतलब है कि जो आपके वचन को जो आप बोलते हैं और आपके जो काम है उसको मन से सैयत कर दे वो बात है जो मन से बलकुर ठीक कर दे शांत कर दे और आपको लापकारी हो वो सारी बात ने उनको सील कहा गया है भगवान बुद्ध के समय से पहले बहुत प्राचीन काल में भारत में कोई इस तरह की वेफचार या चोरी या नशा या पता नहीं होते थे बहुत सारे लोगों ने जो गुस्पैट की भारत के अंदर वो अपने साथ बुराइयां लेके आए और उन्होंने बुराइयों का वेपार किया जो और जिगे जहां से हुआए वहाँ चलती थी तो भारत के लोगों को भी उन्हें इन बुराइयों में डालना सुरू किया क्योंकि किसी को अगर तलवार से या किसी को बंदुक से या किसी को अगर जबर जस्ती आप अपना गुलाम या अपना सले बनाना चाहेंगे या उसे कमजोर करना चाहेंगे तो फिर उठ खड़ा होगा मगर अगर उसके परिवार में उसके पुत्र पुत्री में उसके ठांदान में या उसके अंदर अगर कोई बुराई डाल देते हैं कोई वैसन डाल देते हैं तो या कोई आसन डाल देते हैं तो फिर वो आपका permanent गुलाम हो जाता है और वो इतना गुलाम हो जाता है कि उस गुलामी के चकर में वो अपने बीबी बच्चों को भी आपको दे जाएगा अपना पैसा, अपना रुपी, अपना खेट, अपना जमीन जाया यहां तक कि वो आपकी बेगार भी करेगा अगर वो इन व्यसनों में पढ़ जाता है इसलिए उन दिनों सराब का चलन, सुरा का चलन या मेलिया का चलन या मज्ज का चलन, या ऐसी परमाद की चीज़ें परमाद में बहुत सारी चीज़ें आती है जैसे परमादी का जो मतला होता है कि जिस चीज़ का आपको लत या राग लग जाए ऐसी चीज, बहुत सारी चीज़ें उसमें उस समय आती है तो उस सारी चीज़ों की आदत भारत के लोगों को डाली गई और भारत के लोगों को फिर जंजीरों में बांदने की जोत नहीं पड़ी वो सारे के सारे पर्मानेंट गुलाम होगे उन लोगों के जो लोग बाहर से गुस्पैट करके आए और इन बुरी आदतों को लेके आए इसलिए ये बुरी आदतें भगवान बुद्ध के समय में लगबग सारी छोड़ी जो ये कहते हैं क्योंकि बार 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 मन में डाला जाता है कि शराब चीज ही ऐसी है कि ना छोड़ी जाए ये बार बार मन में इसने डाला जाता है कि आपको लगे कि शराब बहुत बड़ी चीज है या बहुत बड़ी इसकी आदत है जो छूट नहीं सकती जैसा कि कॉरोना के समय में आप देख रहे हैं कि जितने भी लोग थे शराब पीने वाले या सिवर्ट पीने वाले या नशा पता करने वाले जिनको मिली उन्होंने अपनी जरुद पूरी करने के लिए इस आदत को पूरी करने के लिए इस्तमाल किया या जिन्होंने बहुत उंचे दामों पर चोरी छुपे लिया उन्होंने किया और जिनको नहीं मिली उन्हें कोई आदत भी नहीं पड़ी यानि कि उनकी छूट गई आदत बहुत लोगों की आदत छूट गई और जब अबिलेबल होगी तो फिर वो उसकी तरफ मन करेगा और हो जाएगा यह basically काम कैसे करती है अगर यह समझ लें कि यह आदत काम कैसे करती है तो इसे छोड़ना आसान होगा क्योंकि शराब ऐसी चीज है जो छोड़ी जा सकती है क्योंकि जो आदत पड़ती है वो छोड़ी जा सकती है भगवान बुद्ध के समय में और असोक के समय तक असोक के पोत्र के समय तक और बहुत बात तक भी लोगों ने यह सारी चीज़ें छोड़ दी क्योंकि पंच सील का पालन पूरे देश में होता था और सारी बराईयां लगबग लोगों ने छोड़ दी थी तब ही भारत बहुत ज़्यादा शक्ति शाली हुआ और सबसे ज़्यादा अखंड भारत और ब्रत भारत उसी समय रहा तो काम कैसे करती हैं? जब पहली बार आपके सामने कोई शराब ले के आता है कोई नशिला पदात ले के आता है या कोई मज ले के आता है या कोई प्रमत्त का सामा ले ले के आता है तो आप ध्यान देंगे कि आपको आदत नहीं है यानि पहले से कोई आदत आपको पड़ी हुई नहीं है इसलिए ये कहना कि इसकी शराव के हमें आदत लग गई आदत लगी नहीं है क्योंकि शराव आपके पास जब पहली बार आई है या नशिला पदात पहली बार आया है तो आपने उसका सेवन किया है पहली बार सेवन करने वाले जितने भी विक्ति हैं उनका जो experience है वो बहुत बेकार और गटिया होता है क्योंकि ना तो शराब मीठी होती है ना तंबा को मीठा होता है ना ही चरस गांजा आफीम जो है वो मीठी होती है ना ही उनके कोई impact अच्छे आते हैं और पहली बार में कहीं किसी को आदत भी नहीं पड़ती मगर जब वो उसको घ्रन करता है तो ये पधार्थ कैसे काम करते हैं इन पधार्थ को लेने के बाद में आपका जो sense का system है यानि कि जो आपका इद्दी का तंतर है इद्दी का तंतर उसको बोलते हैं जो आपको जागरुक रखता है जो आपको विजल रखता है जो आपको चेताता रहता है जो आपकी चेतना होती है जैसे मैं अभी कैmere के आगे बैठा हूँ तो camera कैसे काम कर रहा है कैसे नहीं मैं 100% चेतना के साथ काम कर रहा हूँ मगर अगर मैं कोई नसीला पधात ले लेता हूँ तो फिर मेरा जो sense है वो 100% काम नहीं करेगा उसकी जो efficiency है काम करने की छमता है वो कमजूर हो जाएगी कम हो जाएगी यह जो पधार्थ हैं यह मेरे काम करने की छंता को कम कर देंगे और मेरे blood pressure को भी कम कर देंगे तो मुझे ऐसा लगेगा कि जैसे सब कुछ आराम है क्योंकि नीद की जो मुद्रा होती है जिस समय नीद आती है उस समय भी हमारी body काम करना टम कर टम करती जाती है और बंद कर देती है सेंसे सारे बंद हो जाते हैं जो तंत हैं जो इंदियां है वो बंद हो जाते हैं तो हमें relax मिलता है क्योंकि अब machine हमारी काम नहीं कर रही है तो ये चलती हुई machine को अचाना की slowdown कर देते हैं और उसको ऐसा लगता है जैसे relax mode में या आनाम वाले mode में आ गए है तो लगता है कि बड़ा अच्छा है क्योंकि अब सरीर पर जो नहीं पड़ रहा अब brain पर जो नहीं पड़ रहा अब मन और मस्तिक्स बिल्कुल आराम में आ गए है ब्लेट पैसर कम है तो अचानक high speed से चलती हुई कार जो 60 speed जा रही है अगर अचानक 20-30 speed से आ जाए तो ऐसे लगता है कि वो आराम में आ गए है तो ये बड़ा मन को तो थोड़ा सा अच्छा लगता है सरीर को अच्छा लगता है कि सरीर रेष्ट मानता है सरीर कभी नहीं चाहेता कि वो काम करे क्योंकि इसके अंदर जो मार होती है वो हम ऐसा कहती है कि क्यों मेहनत कर रहे हो क्यों एक्साइज कर रहे हो क्यों काम कर रहे हो छोड़ो क्योंकि सरीर को मार खतम करती है मार चाहती है कि सरीर को जल्दी से जल्दी खतम करके अपना काम खतम करे सरीर के अंदर जो मार की और डैथ की फाइल होती है वो 24 गंटे एक्टिवीट रहती है वो 24 गंटे कहती है कि आप कोई ऐसा काम ना करें जिससे सरीर ज्यादा दिन तक चले तो वो हमेसा ऐसे कामों के लिए आपको प्रोड़त करती है जो मार है ज्या निगिटीव उर्जा है जो आपके सरीर के अंदर ही होती है जिससे आप अपने सरीर की जादा देर चलने वाले या सुस्थ होने वाले काम को छोड़ दें तो शराव या नसीले पदात उसी में आते हैं जैसे ही वो पहुंसते हैं तो मार का मन पसंद वो भोजन है यानि कि मार उसको बड़ा पसंद करती है कि ये बहुत अच्छा भोजनाया है जिससे कि मेरा काम आसान हो गया अब इसका सरीर डाउन होने लगा है अगर आपको नसीला पदात बहुत ज़्यादा सेवन कर लेंगे तो मर भी जाएंगे यानि मार का काम जल्दी खतम हो जाएगा तो मार बार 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 कैसे उसको याद कराती है कि आपको दुबारा से सराब लेनी है या नशीला पदात लेना है इसका एक पहली बाद जब कुछ सेवन करता है तो इसका एक फोल्टर बनता है इसकी एक जानकारी का खाता खुलता है खाता खुलता है शरीर के अंदर کہ ये वाला पधात लेने से मेरे सरीर में बढ़ा related거나 और ऐसा जोड़ा गया है तो और जो लोग ये सोचते हैं और ये समझते हैं और ये जानते हैं कि ये पधात लेने के बाद मेरा सरीड डाउन हो गया और मेरे सरीर में ये कमी आ गई मेरे सरीर में दर्द हुआ, मेरे पेट में दर्द हुआ, मेरा ब्रेन काम करना कम किया मेरा जो खून का दोरा है, जो ब्लड का पैसर है वो बड़ा कम हो गया मेरी उर्जा कम हो गई, मैं काम नहीं कर पाया, मैं पड़ नहीं पाया में लिखने पाया, वो अपने Footer में लिखते हैं कि ये पधात खराब है, ये पधात नहीं लेना है इसने ध्यान देजिये कि दुनिया में पेहली बार सराब या नशिला पधात पिने के लिए या पिने के बाद हर एक आदमी को लट नहीं लगती हर एक आदमी इसकी ले में नहीं आता हर एक आदमी इसकी पकड़ में नहीं आता वो लोग पकड़ में आते हैं जो मन से बहुत कमजोर होते हैं जो अग्यान होते हैं जो जानकारी जिनकों नहीं होती है जिनका वियाना बहुत कमजोर होता है इसका मतलब यह हुआ कि अगर आप मन से कमजोर है और आपका वियाना आपका अंदर से जो शक्ती है मार है वो बहुत ज़दा प्रिवल है जो आपको मानना चाहती है तो आप जल्दी पकड़े जाएंगे तो शराब जैसे जाती है तो उसकी जानकारी कोड़ पूरा बनता है कि इसने ये काम किया इसने ब्लड पैसर कम किया इसने बॉड़ी को शिथिल किया शांत किया इसने रेलक्सेशन की फिलिंग दी या इसने सरीर को खराब हुई या चक्तर आए या पेट में दर्ध हुआ या यह चीस हुई या दस्त लगे या लेटिन में लूज मोसन आये या पेट में एठन हुई या ब्लट पैसर उपर हुआ या नीचे हुआ या सरीर में घवराट हुई या तवित खराब हुई ये सारी चीज़ें सरीर रिकॉर्ड करता है और record करने के बाद उस folder में डाल देता है अब आपको जब भी दोबारा शराब या नशिला पधार्त या सिगरेट या तमबाकू या अफीम चरस गांजा दिखाई देगा तो आपका वो folder एक्टिवेट होगा, वो खुलेगा खुलने के बाद में अगर आपने उसमें ये जोड़ा है कि ये मुझे अच्छा लगा तो आपको दुबारा चाहिए और अगर आपको नहीं ये जोड़ा है कि ये मुझे अच्छा नहीं लगा तो आपको उससे नफरत हो जाएगी आप उसके तरब देखेंगे नहीं, बड़न उसको फैंक देंगे, उसको तोर देंगे, उसको खतम कर देंगे मगर आपका मन इस बात को जानता है कि ये पधात ठीक नहीं है क्योंकि जो लोग अपने फोल्डर में ये जुड़े होते हैं, उनका conscious mind ये बताता है कि शराब पीना ठीक नहीं है, दुनिया में एक भी व्यक्ति ऐसा आपको नहीं मिलेगा जो चाहें बेशक शराब नसे ले पधात लेता हो या ना लेता हो जो ये कह दे कि ये पधात मैं ले रहा हूं और ये अच्छा है अगर अच्छा पधात होगा तो वो अपने पुत्र को और पुत्री को जरूर पलाएगा और अपने बच्चे को जैसे ही पैदा होगा वैसे जरूर देगा अगर कोई दुनिया में किसी को शराब ना देता है ना पलाता है ये इसकी खास बात है इसका मतलब ये बुरी चीज है और बुराई की सामान है तो जब मन बार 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 इसको मांगता है तो उसको राग बोलते हैं ये राग आपके सरीर में आ जाता है इस राग की वैसे आपको सराव अच्छी लगती है बागी सराब की इतनी जादा महिमा मंदित की जाती है जो ना भी लेने वाले हैं वो बी इसको ट्राई करने के लिए कोशिश करते हैं कि यह है क्या इसको देखे हैं यह कैसे काम करता है तो शराब कहीं आपके अंदर जरूत का सामाण नहीं है वो सिर्फ एक राग है जो आपके अंदर फाइलर फोल्डर बना हुआ है अगर आप उसको ध्यान से देखेंगे क्योंकि शरीर को शराब की आवशकता शरीर को नशे की पदारत की आवशकता नहीं होती है जो नशे के पदारत के आफशकता होती है वो पहले मन मांगता है यानि मन में आता है कि ये सेवन करना है या नहीं, ये पीना है या नहीं, ये खाना है या नहीं अगर मन से आपने उसको मने कर दिया, रिजेक्ट कर दिया तो फिर शरीर को आफशकता नहीं है मगर अगर आपने मन में इसको बार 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 रिपीट किया कि मुझे तो बड़ा अच्छा लागा, मुझे तो बहुत अच्छा लागा, मुझे तो चाहिए, चाहिए, चाहिए तो इसको लत बोलते हैं, इसको राग बोलते है ये बड़ा होता जाता है ये एक बीमारी बन जाता है उसके बाद फिर आप अपने बच्चों को बेचेंगे अपने घर का सामान बेचेंगे अपनी जोयली बेचेंगे अपनी जो बची हुई सारी चीज़े उनको बेचेंगे और इसमें बड़े बड़े अच्छे अच्छों से गरमी मिलती है, उस से कम सराब से गरमी मिलती है क्योंकि ऐलकोईल तूटके ग्लुकोज में बदलता है गरम पानी पीलेंगे तो उस से भी आपको अनरजी तुर्णत मिल जाएगी, तुर्णत सरीर आपका गरम हो जाएगा, शराब से भी आप इसका experiment करके देख सकते हैं मगर मन अगर आपका बारवार बारवार ऐसा कहता है क्योंकि लोगों को ये पता नहीं है कि शराब काम कैसे करती है लोगों को इतना ज़्यादा इसको महिमा मंड़ित किया जाता है खास तोर से पुरुसों के अंदर यानि मेल के अंदर तो उनको लगता है कि शराब वहुत बड़िया चीज़ है जो सराब पीता है उसकी बड़ी आलिशान बात होती है ज़्यादा पिएगा तो ज़्यादा बात होगी महंगी पिएगा तो बड़ा रॉयल हो जाएगा और सराब बेशने वाली जो कंपनिया है उनके मुनाफ़े सैक्ड़ गुना होते है एक एल्गो हल एक लीटर की जो पैदाईश है वो 10-12 रुपे में हो जाती है मगर उसे एक चमकदार बोतल में अप्राइजमिन के साथ में वो 2,000, 5,000, 3,000, 2,000, 8,000, 2,000, 2,000, 3,000 जो कीमत चाहें उसकी ले सकते हैं जितना उसको महिमा मंडित करते हैं उतना ही ज़ादा यही ठीक तंबाकों का और नशिले पदार्तों का बागी का है इस पूरे धंदे में इतना ज़ादा पैसा है इतना ज़ादा पैसा है कि लोगों को जबर जस्ती जबर जस्ती प्लेस किया जाता है पताया जाता है कि इसका सेवन करो इसको बहुत ग्लेमराइज करके दिखाया जाता है पिच्चरों में, नाटों में, पोश्टों में, एफटराइजमेंट में ताकि आदमी को इसकी जिक्यासा लगे उसके सामने बार-बार-बार पोश्ट राये उसको लगे कि इसे पीना बड़े शान की बात है बड़ी इज़त की बात है बहुत बड़ा श्यटस हो जाएगा बहुत बड़ी माननेता हो जाएगी और कईवार बच्चों के मन में आता है कि ये बड़ो का काम है अगर इसे हम पिएंगे तो हम खुद बड़े हो जाएंगे इस तरह से ये पूरी दुनिया को ये जवजस्ती कुछ लोग जो इसका मुनाफ़ा कमाते हैं इसका पैसा कमाते हैं वो इसके धंदे के लिए पूरी दुनिया को ये जहर बाटते हैं मगर ये किसी को नहीं छोड़ता क्योंकि ये समानता पैया दारित हैं उनके खुद के बच्चे भी जो शराब बिषते हैं क्योंकि भगवान बुद्ध ने जो अपना आठंगों का मार गया उसमें का है सम्यक आजवी का यानि कि अगर आप अपने कमाने को धंदे को सही नहीं रखेंगे और किसी को पाप करमें डालके पैसा कमाएंगे तो आपके बच्चे जीवन भर इसका दुख पाएंगे आपकी पीडियों की पीडियों उसका दुख पाएंगे इसके सराव बेचके या सराव की परमिशन देके या सराव को एलाव करके जो लोग यह सोचते हैं कि हमने को अच्छा काम किया है किसी को मारना या मारने का सामन प्लाना या उसके घर को बरवाद करने का सामन प्लाना या उसको खतम करने का सामन प्लाना कभी भी अच्छा काम नहीं हो सकता इससे देश भी बरवाद होता है वरक्ती बरवाद होता है परिवार बरवाद होता है समाज बरवाद होता है और जो पैसा अगर कोई कमाता है तो भी बरबाद होता है क्योंकि इतने ज़ादा लोग इसे बीमार रहते हैं इतनी ज़ादा दोड़ फुल होती है इतनी ज़ादा क्राइम होता है कि सारा सामज सिस्टम है वो उस पैसे के आगे बесьलुकुल बेकार हो जाता है उससे बाप को ना इच्चत देते हैं और ना ही उसको कोई बात उसकी मानते हैं। उसके बात में जब वो बीवार होता है तो उसका पैसा परवात हो जाता है और मनने के बाद भी उसे इच्चत नहीं मिलती। कहते हैं कि वो साला सराबी था मर गया। यानि साला सराबी फिरी में गाली देके उसको नवाजा जाता है और कोई उसकी मरने के बाद भी इच्चत नहीं करता। तो इससे कोई फायदा नहीं है ना सामाजिक है ना आर्थिक है ना राजनितिक है ना धार्मिक है ना ही किसी दे प्रजा को गुलाम बनाना हो, किसी देश को बरवाद करना हो, किसी देश को खतम करना हो, और किसी देश को आगे ना बढ़ना हो, तो सराव को जरूर बेचना चाहिए, और खुब बड़ा चला के बेचना चाहिए, क्योंकि सराव बेचने से कुछ पैसा देश को लगता है कि जाएगा मगर उससे ज्यादा उसका पैसा हॉस्पिटल में उससे ज्यादा पैसा उसका पुलिस की कारवाई में उससे ज्यादा पैसा उसका अदालतों की कारवाई में उससे ज्यादा पैसा जो बच्चे बिगड़ते हैं उनको ठीक करने में उससे ज्यादा पैसा जो पूरे बच्चे बच्चे को पैदा होते ही शहराब नहीं wider गूँ कभी। और शराभी खांदान में शराभी भी अपने बच्चो की शादी करना पसंद नहीं करता है। यानि की दो शराभी आपस में रिस्दार बनने को तयार नहीं है क्या-सकी सवाई है जो हमेंसा चंद来了 को फायदा देती है मैं पैसे का वाइशा प्राण प्रेज करेगी और उसको कहतं एडा प्रेज इसलिये भगवान बुद्ध ने अपने पांच सीलों में ये सील पांचमा दिया ये इसलिए दिया क्योंकि उस समय बहुत सारे लोग इन वैसोनों में पड़े हुए थे और भगवान बुद्धने प्रियास किया और मेहनत की और लोगों को पढ़ाया और समझाया और दिखाया कि देखो शराब कैसे नुक्सान करती है आओ एही पस्ति को आओ विपसना करो और देखो कि शरीर को कैसे प्रभावित करती है जब कोई विक्ती नसीला पधात लेता है तो उसका सरीर उसके सामने ही मरना सुरू हो जाता है क्योंकि मरने की अवस्ता और सराब पीने के बाद की अवस्ता एक है जब आदी मरता है तब भी उसका सरीर कमजोर होता चला जाता है यह बात जिसको एसास हो जाती है वो जीवन भर के लिए शराब छोड़ देता है। शराब में जो लोग ये कहते हैं कि नसीले पदार्त या शराब या इसकी बहुत ज़्यादा तारिफ करते हैं या मेडिकल साइंस में बताते हैं। जो इस बात को कह दे कि शराब सरी के लिए ठीक है। नियम ही नहीं बनाया। compensating ज़्यादा या ज़्यादाइवर फोए ज़्या एलकोछ ज़्यादा करते हैं। आपने हजारों ऐसी घटना देखी होंगी जबकि कच्चा एलकॉल पीके इंप्योर एलकॉल पीके लोग मर गए और मरते रहते हैं यह जो नशीले पदार्त हैं यह जो सुरा मेर मज्जे है यह जब सरीर में जाते हैं तो यह सरीर में जो आपके मन के अंदर जो फाइले बनी हुई है वो अच्छी फाइलों को बंद कर देते हैं यानि कि जो काम आप अच्छे करने वाले हैं वो बंद कर देते हैं और जो फाइल आपकी गंदी फाइल है जो क्रोध की है, काम की है, लालसा की है इर्षा की है, विपसना की है, गाली करोच की है, हत्या की है, क्रिमिनल की है उन सब फाइलों को खोल देते हैं इसलिए नसीले पधार्थ लेने के बाद में आदमी अच्छे काम नहीं करता उसके मन में, सबकॉंसेस मैंड में जो दवे हुए मन के अंदर जो बुरे काम होते हैं वो सारे के सारे एक साथ निकल के आ जाते हैं और वो उक्रूप धान करते हैं चुकि मन बहुत कमजूर होता है, इसलिए मन उन फाइलों को रोक नहीं पाता यह जो नशिला पधारत है, यह उनको रोकने के लिए मना करतेता है और मार हावी हो जाता है सराब के नसे में, चरस गांजे अफीम के नसे में या जो ड्रक्स लेते हैं उसके नसे में या जितने भी पिकार के मज्ज हैं या प्रमाद हैं उस नशे में आदमी सारे निगेटिव काम ही करता है सब उल्टे काम ही करता है कभी भी कोई भी आदमी आपको नशे में अच्छा काम करता हुआ नहीं मिलेगा ये नशे की खास बात है भगवान बुद्ध ने इसको बहुत बारिकी से समझा कि ये कैसे मन पे हावी होता है और कैसे आदमी की अच्छाईयों को हरण कर लेता है, हत्या कर देता है और बुराईयों को खुराग देता है बुराईयों को ये आगे बढाता है और बुराईयों मन पे हावी हो जाती है और आदमी जो अपने परवार की रख्षा करने के लिए तियार होता है वो उसका बख्चन कर देता है यानि कि जिस पतनी को बचाने के लिए वो जान लगाता है जिन बच्चों को खाने कमाने के लिए खाना लाने के लिए वो पूरी जिन की लगाता है सराब के या नशिले पधात के परभाव में आके क्याई वार उनकी भी हत्या कर देता है उनको मारता भी है उनको पीटता भी है इसलिए सराब बहुत ही ज़्यादा बुरी चीज है भगवान बुद्धने कहा है कि अगर शेर आपके सामने आ जाए तो उससे मत डरना मगर अगर शराब सामने आ जाए नशिला पधार सामने आ जाए तो उससे आप भैबीत होना डरना उससे क्योंकि वो आपको अंदर तक चानवर बना देगी और आप अपने हातों से अपने परिवार को खतम कर देंगे तो सुरा मेर मज्य पमादे ठाना वेरमनी बहुत ही बढ़िया और बहुत शांदार सील है ये पांचवा सील है आप इन सीलों को जीवन में अपनाईए और बुद्ध पूर्ण मा मनाईए धन्यवाद ये ढ़्या में भांवन शरनंग गचा में संगन शरनंग गचा में पतंशरनं गच्छा में